Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं मिल्क पाउडर से बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी। दोस्तों, मैंने पहले भी बर्फ़ी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए। उसे मैंने चॉकलेट के साथ गार्निश किया था और आज हम ड्राई फ्रूट्स के साथ इसे गार्निश करेंगे। और आप देख सकते हैं कि बर्फ़ी देखने में इतनी अच्छी लग रही है तो खाने में कितनी टेस्टी होगी। तो चलिए इसे जल्दी से बनाना शुरू करते हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और बहुत कम चीज़ों से ये बनकर तैयार होती है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर पैन को रख लिया है, लेकिन गैस की फ्लेम को अभी ऑन नहीं किया है दोस्तों। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे डेढ़ कप मिल्क पाउडर, एक कप मैंने डाल दिया है और हाफ़ कप हम फिर से डाल देंगे। और यहाँ पर जो मैंने मिल्क पाउडर लिया है, ये होल मिल्क पाउडर है, इससे मिठाइयाँ काफ़ी अच्छी बनती हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थ्री फोर्थ कप दूध। जो दूध यहाँ पर मैंने लिया है वो रूम टेम्परेचर पे है। बहुत ज़्यादा गर्म और ठंडा दूध हमें यहाँ पर नहीं लेना है, क्योंकि मिल्क पाउडर के अंदर अगर ठंडा दूध या फिर बहुत ज़्यादा गर्म दूध डालते हैं तो गुठलियाँ बन सकती हैं। तो इसीलिए हम यहाँ पर रूम टेम्परेचर पे जो दूध है वही ऐड करेंगे। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप मेल्टेड घी। यहाँ पर मैंने देसी घी लिया है, इससे मिठाई का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया है। सबसे पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके अंदर गुठलियाँ या लम्प्स बिल्कुल भी ना रहें। उसके बाद हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। दोस्तों, ये इंस्टेंट बनने वाली मिठाई है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अगर आपने इसे घर पर बनाया तो आप बाज़ार वाली मिठाई कभी नहीं लेकर आएंगे, ये इतनी टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो देखिए, मैं इसे ऐसे ही मिक्स कर रही हूँ, अभी गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया है। मैं थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे मिक्स कर रही हूँ। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे क्योंकि हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि इसके अंदर गुठलियाँ वगैरह ना रहें। तो अब हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो गैस का फ्लेम यहाँ पर मैंने लो कर दिया है क्योंकि ये बहुत जल्दी बनती है, तो गैस का फ्लेम यहाँ पर आप लो ही रखिए। तो लो फ्लेम पे ही मैं इसे पका रही हूँ। एक दो मिनट कुक करने के बाद हम इसके अंदर चीनी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर पाउडर शुगर ऐड करूँगी, आप चाहें तो दानेदार चीनी भी इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन पाउडर शुगर बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है तो मैं इसके अंदर half cup powder sugar add कर रही हूँ। मैंने चीनी को मिक्सी में पीस लिया था और उसे यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो दानेदार चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन उसको मेल्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। लेकिन पाउडर शुगर से मिठाई बहुत जल्दी बनकर तैयार होती है, तो मैंने यहाँ पर पाउडर शुगर डाल दी है। मीठा आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन हाफ़ कप पाउडर शुगर इसके अंदर बिल्कुल सही रहती है, ना मीठा कम होता है और ना ही ज़्यादा होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चीनी मेल्ट हो गई है और ये जो मिक्स है काफ़ी पतला हो गया है, लेकिन हम इसे थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। जब ये डो की तरह इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, हमें इसे तब तक पकाना है। गैस का फ्लेम मैंने लो ही रखा है, लो फ्लेम पे ही मैं इसे कुक कर रही हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मिक्स जो है थोड़ा सा गाढ़ा होना शुरू हो गया है और इसने पैन को छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है।
लेकिन हम इसे इसी तरह से लगातार चलाते हुए थोड़ी देर के लिए और कुक करेंगे। तो इसको बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी ये मिठाई बनकर तैयार होती है। तो इसे इसी तरह से हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये तले में बिल्कुल भी ना लगे। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मिक्स काफ़ी गाढ़ा हो गया है, लेकिन ये डो की तरह अभी इकट्ठा नहीं हो रहा है। तो थोड़ी देर के लिए हम इसे और कुक करेंगे। तो इसी तरह से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखा है, लो फ्लेम पे मैं इसे कुक कर रही हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये डो की तरह इकट्ठा होना शुरू हो गया है। बस अब हम इसे गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे और कुक नहीं करेंगे। मैं इसे इसी तरह से पैन के अंदर चला रही हूँ। गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है ताकि ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए और बर्फ़ी जमने के लिए ये मिक्स बिल्कुल तैयार हो गया है। तो हम इसे चला रहे हैं ताकि कढ़ाई गर्म है, ये कढ़ाई में ना लगे, इसका कलर चेंज ना हो। तो मैं इसे इस तरह से चला रही हूँ। गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद है। तो चलिए अब हम ट्रे को रेडी कर लेते हैं जिसके अंदर हमें बर्फ़ी को सेट करना है। तो यहाँ पर मैंने बर्फ़ी वाली ट्रे ली है। मैं इसको घी के साथ इस तरह से ग्रीस कर रही हूँ। आप चाहें तो इस तरह से बर्फ़ी वाली ट्रे ले सकते हैं या फिर कोई थाली ले सकते हैं या फिर आप लंच बॉक्स के अंदर भी बर्फ़ी को सेट कर सकते हैं। ट्रे को हमने घी के साथ ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो ऑयल से भी कर सकते हैं। तो देखिए ट्रे हमारी रेडी हो गई है। आप चाहें तो इसके अंदर बटर पेपर भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने इसको घी के साथ ही ग्रीस किया है। तो अब हम सारा मिक्स इस तरह से ट्रे के अंदर डाल देंगे और आप देख सकते हैं कि ये डो की तरह है बिल्कुल और पैन को अच्छे से छोड़ रहा है। तो सारे मिक्स को हम ट्रे के अंदर इस तरह से डाल देंगे और ट्रे के अंदर हम इसे अच्छे से फैला देंगे। बर्फ़ी को आप अपनी मनपसंद शेप के अनुसार कट कर सकते हैं, तो आप उसी हिसाब से इसे थोड़ा मोटा और पतला सेट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से फैला दिया है। अब हम इसे थोड़ा सा ऊपर से प्लेन कर देंगे ताकि बर्फ़ी बहुत सुंदर लगे देखने में। तो अब हम इसे थोड़ा सा गार्निश करेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से कटे हुए पिस्ता और बादाम लिए हैं। आप अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट्स के साथ इसे गार्निश कर सकते हैं। दोस्तों, मिल्क पाउडर से बर्फ़ी की रेसिपी मैंने पहले भी आप लोगों के साथ शेयर की है। मैंने उसे चॉकलेट के साथ गार्निश किया था। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब जो ड्राई फ्रूट्स हमने इसके ऊपर डाले हैं, थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये बाहर ना निकलें। तो देखिए बर्फ़ी के साथ ही सेट हो जाएँगे। तो आप देख सकते हैं कि ये देखने में इतनी सुंदर लग रही है। अब हम इसे सेट होने के लिए तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे फ्रिज में रख के भी जल्दी सेट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे रूम टेम्परेचर पे इसी तरह से सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। तो मैंने इसे चार से पाँच घंटे के लिए रखा था और ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो चलिए अब हम इसे पीसेस में कट करेंगे। तो मैं सबसे पहले इसका किनारा इस तरह से कट करके निकाल देती हूँ ताकि पीसेस एकदम क्लीन निकले। तो मैं इसे स्केल से मार्क करके कट कर रही हूँ ताकि पीसेस एक ही साइज़ के निकलें। आप चाहें तो ऐसे भी कट कर सकते हैं, लेकिन जब हम स्केल से मार्क करके कट करते हैं तो एकदम एक साइज़ के ही पीसेस निकलेंगे और वो बहुत अच्छे लगते हैं देखने में। तो देखिए मैं इसे मार्क कर रही हूँ, उसके बाद मैं इसको कट करूँगी। आपको जितने साइज़ के पीसेस चाहिए आप उस हिसाब से इसे कट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने मार्क कर लिया था, तो अब हम इसे इस तरह से कट कर रहे हैं और ये बहुत इजीली कट हो रही है। आप देख ही सकते हैं कि बर्फ़ी बहुत अच्छे से सेट हुई है। तो मैं आपको एक पीस निकाल कर भी दिखाऊंगी कि बर्फ़ी कितनी अच्छे से तैयार हुई है। बर्फ़ी के पीसेस को हमने कट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे पीसेस इसके निकले हैं। तो मैंने इस तरह से थोड़ा सा रेक्टेंगल शेप में इसको कट किया है। आप अपनी पसंद की शेप में इसको कट कर सकते हैं। दोस्तों, देखकर ही लग रहा है ना कि मिठाई को हम हलवाई से लेकर आए हैं और बहुत ही बढ़िया मिठाई इसमें तैयार होती है। खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इसे घर पर बनाइए, इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो मैं आपको दूसरा पीस भी निकाल कर दिखा रही हूँ कि कितनी आसानी से आप इसे कट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। उसी से मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी। तो देखिए बहुत ही यमी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। Thanks for watching.